मैनिफेस्टों में पांच बड़े आइडिया हैं हमारा हाथ का सिंबल है और पांच हमारे में थीम्स हैं सबसे पहला थीम नयाय का थीम प्रदान मंत्री ने कहा कि 15 लाख रुपए हर बैंक अकाउंट में डालेंगे और वो जूट था पुरा देश जानता है कि वो जूट था हमने उनकी बात पकड़ी और मैंने मैनिफेस्टों कमेटी से पूछा और कहा कि सच्चाई निकालके हमें दीजिए हिंदुस्तान के गरीब लोगों के बैंक अकाउंट में सच मुच हिंदुस्तान की सरकार कितना पै 72,000 रुपे हर साल गरीबी परवार 72,000 और यह कॉंग्रेस पार्टी की पहली गैरंटी है कि हिंदुस्तान के 20 प्रतिशत सबसे गरीब परिवारों को हर महीने उनके बैंक अकाउंट में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार डाइरेक्ट पैसा डाले गी एक साल में 72,000 पांच साल में 3,60,000 सबसे बड़े दो मुद्दे हैं रोजगार और किसान देश में युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है नरेंद्र मोदी ने दो करोड की बात की जूट मैंने इस मामले में भी मैनेफेस्टो कमिटी से कहा मुझे आप सच्चाई बताइए सच्चाई किया है दो करोड नहीं किया जा सकते तो आप मुझे बताइए सच्चाई किया है मैं सच्चाई बोलना चाहता हूं और सच्चाई बड़ी क्लियर है 22,000,000 सरकारी रोजगार खाली पड़े हैं उनको कॉंग्रेस पार्टी मार्च 2020 तक भरके दे देगी दस लाइक दस लाएक युवाओं को ग्राम पंचाईतों में रोजगार दिया जासकता है उन दस लाइक युवाओं को कॉंग्रेस पार्टी ग्राम पंचाईतों में रोजगार दे देगी एंटरप्रेनर्स के लिए आज अगर आप एंटरप्रेनर्शिप करना चाहते हैं मेक इंडिया की दुनिया में आप बिजनस खोलना चाहते हैं अलग-अलग डिपार्टमेंट से आपको पर्मिशन लेनी पड़ती है रिश्वत देनी पड़ती है हमने एक बहुत इनोवेटिव आइडिया निकाला है तीन साल के लिए हिंदुस्तान के युवाओं को बिजनस खोलने के लिए कोई पर्मिशन की ज़रुएं किसी से कोई पर्मिशन लेनी की ज़रुएं मध्यप्रदेश 36 गर राजिस्तान पंजाब करनाटक में कॉंगरेस पा तो किसानों के लिए हमने दो चीजें बड़ी चीजें सोची है एक कि एक सेपरेट किसान बजट होना चाहिए जैसे रेलवे बजट होता था किसानों का एक सेपरेट बजट होना चाहिए हिंदुस्तान के किसान को मालम होना चाहिए कि उसको कितना पैसा दिया जा रहा है उ जब उसके सामने होना चाहिए, दूद का दूद, पाणी का पानी होना चाहिए, तो यह हमारा पहला स्टेप और दूसरा एतिहासिक स्टेप, हिस्टॉरिकल स्टेप, लेकिए, करोड़ पती बेंक लोन लेते हैं, आपने देखा, अने लंबानी जैसे लोग, मेहुल चौकसी जैसे लोग, नीरव मोधी जैसे लोग, चोरी करके, बैंक का पैसा लेकर भाग जाते हैं। मगर जो हमारे किसान हैं, इमानदार लोग, वो जब बैंक लोन लेते हैं, अगर वो पैसा वापिस नहीं दे पाते हैं, तो उनको जेल में डाल दिया जाता है, क्रिमिनल ओफेंस माना जाता है. हमने निन्ने लिया है, कि उसको अब हम क्रिमिनल ओफेंस ना मानें, शिक्षा में हमने निन्ने लिया है, कि जीडीपी का 6 प्रतिशत पैसा, 6 प्रतिशत पैसा, हिंदुस्तान के शिक्षा में दिया जाए. universities colleges IITs IIM हमारे जो बहतर सबसे top quality के institutions हैं हम उनको सब जगे सब लोगों के लिए accessible बनाना चाहते हैं तो education के लिए हमारा 6% budget का target है नरेंद्र मौदी जी की सरकार ने उसको reduce किया है UPA के समय से reduce किया है तो हम insurance private insurance based healthcare पर भरोसा नहीं करते हैं हम सरकारी हस्पतानों को सरकारी public health को मजबूत करने का काम करेंगे और हमारा focus होगा कि गरीब से गरीब व्यक्ति को high quality hospital की access हो high quality इलाज की access हो तो यह हमारे पांच focus areas होंगे national security